Hello friends, WsCube Tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग यहां पर बात करने वाले हैं अपने class 8 computer education के चैप्टर 8 में, जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर Python का कुछ रिव्यू, जिसमें आज हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं Variables in Python। तो Python में आखिर Variables क्या होती है मैं आपको यहाँ ये बताने वाला हूँ। दोस्तों वेरिएबल एक्चुअल में क्या होता है, अपने आप में एक टाइप का कंटेनर जिसमें हम किसी टाइप की वैल्यू को स्टोर करते हैं। जैसे हम लोग जानते हैं दोस्तों, घर में अगर आप देखते हैं तो अपने पास बहुत सारे ऐसे कुछ बर्तन होते हैं जिसमें हम लोग अलग-अलग टाइप के कंटेंट को या कह, कह सकते हैं अलग-अलग टाइप की चीजों को जो है स्टोर करते हैं। तो वो अपने आप में क्या हो गया, एक टाइप का कंटेनर। तो यहाँ पर Variables जो है वो भी क्या है, अपने आप में एक कंटेनर है जो अलग-अलग टाइप के डेटा को अपने पास स्टोर करके रखता है। आइए दोस्तों देखते हैं आखिर Variables क्या होती है। In programming a variable is a name. अब देखिए, जैसे मैं आपसे कह रहा हूं एक टाइप का कंटेनर है जिसमें आपने स्टोर किया है 5, एक और कंटेनर है जिसमें आपने स्टोर कर दिया 10, एक और कंटेनर है जिसमें आपने इन दोनों का सम जो है वो स्टोर कर लिया। तो आप इसका नाम रख सकते हैं ए, इसका नाम बी, इसका नाम सी, जिसके थ्रू आप इसके डेटा को कभी भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैं यहां पर कहता हूं ए की वैल्यू क्या है दोस्तों 5, ये किसकी वैल्यू है 10, बी की, 15 किसकी वैल्यू है सी की। तो ए बी सी ये सब अपने आप में क्या है, एक टाइप के कंटेनर हो गए। ठीक है, तो यहां पर हम लोग क्या बात कर रहे हैं, in programming a variable is a name of the memory location. ध्यान रखिएगा ये जो लोकेशंस पे स्टोर होता है, जैसे अगर मैं आपसे बात करूं तो यहां पर अपने कंप्यूटर की रैम में अलग-अलग मेमोरी लोकेशंस होते हैं। सपोज दोस्तों 5 यहाँ स्टोर हुआ, 10 यहाँ स्टोर हुआ, 15 यहाँ स्टोर हुआ, तो उस लोकेशन का एक नाम दे दिया ए, इसका नाम दे दिया बी, इसका नाम दे दिया अपन ने सी। ठीक है, तो in programming a variable is the name of the memory location, it is used to store data. किसके लिए? डेटा को स्टोर करने के लिए। Its value can be changed and it can be reused many time. तो आप यहां पर जो है इन Variables को आप अपने कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कितनी ही बार इसको आप यूज कर सकते हैं, मेनी टाइम। उसके बाद देखिए, variable can store only one data value at a time. जैसे मैं ये कह सकता हूं ए के अंदर आपने स्टोर किया 10, आगे जाते हुए दोस्तों रिक्वायरमेंट हुई ए की वैल्यू को चेंज करना, आपने बोल दिया ए इक्वल्स टू 20, आगे जाते हुए आपने कह दिया ए इक्वल्स टू 50। तो एक टाइम पे या तो इसमें 10 स्टोर होगा या 20 होगा या 50 होगा। यहां तक ए था, जब चेंज किया आगे जाते हुए 20 चलता रहा, फिर आपने 50 किया तो आगे अब सभी में ए की वैल्यू क्या हो गई है, 50 हो गई है। ठीक है, when a new value is stored in a variable its previous value get overwrite या overwritten। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूं जैसे a की वैल्यू है 10, ठीक है, the value of 10 is stored in the variable a। फिर मैंने बोला है यहाँ पर b equals to 20, the value 20 is stored in the variable b।
अब दोस्तों उसके बाद में मैंने ए की वैल्यू को चेंज कर दिया, मैंने ए में लिख दिया डब्ल्यू एस क्यूब टेक। तो अभी ए की वैल्यू यहाँ तक आते आते क्या थी आपके पास टेन। अब ए के अंदर अपन ने क्या स्टोर कर दिया है, डब्ल्यू एस क्यूब टेक। हालांकि इसका टाइप भी चेंज हो जाता है। तो मैं आपको बता देता हूं कि जो Python प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है इसमें आप किसी भी टाइप का डेटा स्टोर कर सकते हो। आप चाहें तो ए में आप टेन स्टोर कर दीजिए, आगे जाते हुए आप जो है ए में स्ट्रिंग स्टोर कर दीजिए। तो आप यहाँ पर जो है करेक्टर भी स्टोर कर सकते हैं, आप यहाँ पर जो है वो फ्लोट है, आप यहाँ पर इंटीजर है, आप यहाँ पर बुलियन है, किसी भी टाइप का डेटा आप यहाँ पर स्टोर कर सकते हैं। इसी टाइप से अगर अपन नेक्स्ट देखें रूल्स, जब आप अपनी वेरिएबल्स क्रिएट करते हैं तो उसके कुछ रूल्स होते हैं। जैसे मैंने कहा था कि आप एक वेरिएबल का नाम दे रहे हो एक्स, एक का नाम है वाई, एक का नाम जेड है। ऐसे मुझे लगा मैं एक वेरिएबल बना देता हूं जिसका नाम रख देता हूं मैं सपोज एक्स वन टू थ्री, ठीक है। अब मेरा मन करा मैं करता हूं वन टू थ्री एक्स, तो कुछ वेरिएबल्स इसमें वैलिड है, कुछ इनवैलिड है। देखिए दोस्तों ये इनवैलिड है जबकि ये आपके पास वैलिड है। मैं कर रहा हूं x underscore one two three, ये वैलिड है। मैं करने वाला हूं x dash one two three, ये इनवैलिड है। तो वैलिड और इनवैलिड का मतलब क्या हो गया कि इस टाइप की वेरिएबल आप बना सकते हैं Python में और इस टाइप की वेरिएबल आप नहीं बना सकते। तो variable name must start with an alphabet, तो आप जो है वो अल्फाबेट से ही स्टार्ट कर सकते हैं, चाहे वो कैपिटल हो या स्मॉल हो, और साथ में आप यहाँ अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स क्रिएट कर रहा हूं, आप बताइएगा क्या सही है। मैं लिखने वाला हूं, देखिए ए बी सी, यहां लिखा ना, क्या लिखा है, मस्ट स्टार्ट विथ अल्फाबेट और अंडरस्कोर, तो ये जो है वो एकदम सही है, ठीक है। इसी तरीके से मैं लिखने वाला हूं suppose one two three A B C, one two three A B C में क्या हो रहा है, वन टू थ्री स्टार्ट कहां से हो रहा है, डिजिट से। ये क्या बोल रहा है, अल्फाबेट या फिर केवल अंडरस्कोर, बाकी कुछ नहीं हो सकता। तो ये क्या है, फॉल्स है, ध्यान रखना, ये गलत है, ठीक है, ये गलत है। अगर आप लिखते हैं यहाँ पर A B C one two three, ठीक है, ये एकदम सही है। आप ये कर सकते हैं underscore one two three A B C, ये आपका एकदम सही है, क्योंकि स्टार्ट कहां से हो रहा है, ये सबसे पहले आपने क्या लगाया, या तो अंडरस्कोर होगा या फिर आप अल्फाबेट यूज कर सकते हैं। दूसरा है a variable name can consist of alphabet, digits and underscore. तो दोस्तों आप यहां पर केवल डिजिट, अल्फाबेट और अंडरस्कोर को ही यूज कर सकते हैं और कुछ भी नहीं। तो इसका मतलब अगर मैं ये लिखता हूं ABC underscore one two three तो ये सही है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे लिखता हूं ABC at the rate one two three तो ये गलत है, क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या यूज कर लिया, at at the rate symbol use कर लिया। तो आप यहाँ पर स्पेशल सिंबल्स में केवल एक ही यूज कर सकते हैं, क्या है वो, अंडरस्कोर, और कुछ भी नहीं। First character must be alphabet और अंडरस्कोर, और दूसरा इसमें कंसिस्ट ऑफ अल्फाबेट, डिजिट और अंडरस्कोर, ये आपको ध्यान रखना है।
इसके अलावा अब Python keyword, keyword can not be used as a variable name. Keyword क्या होता है? ऐसे कुछ रिजर्व वर्ड होते हैं जो हर अलग अलग प्रोग्रामिंग के अंदर अपने अलग अलग कुछ वर्ड्स होते हैं। जैसे अगर अपन बात करें तो आप अपने रियल लाइफ में बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स देखते हैं जिनकी जरूरत अपने को पड़ती, तो वो सब कुछ नाम होते हैं। देखिए आपके भी नाम है, ठीक है, मेरे भी कुछ नाम है, हर चीजों के कुछ ना कुछ नाम होते हैं। तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग ने भी क्या कर रखा है, कुछ अपने ऐसे फीचर्स, अपने ऐसे मेथड्स, अपनी कुछ ऐसी क्लासेस बना रखी होती है जिनके कहीं कुछ नाम होते हैं। जैसे एक लूप होता है, लूप का नाम होता है दोस्तों फॉर लूप, एक होता है वाइल लूप, ठीक है, एक आपके पास होता है इफ, जैसे आप शायद if else समझते हैं। ऐसे दोस्तों बहुत सारे अपने पास अलग-अलग ऐसे कुछ रिजर्व वर्ड होते हैं जो हम Python में या दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में यूज करते हैं। तो हर लैंग्वेज में अपने जो रिजर्व वर्ड्स होते हैं उसको हम लोग कहते हैं कीवर्ड। तो यहाँ पर जो है वो आप वेरिएबल नेम जो है वो कीवर्ड की तरह यूज नहीं कर सकते हैं। Python keyword can not be used as a variable name. उसके बाद अपन यहाँ देखें तो लिखा है कीवर्ड क्या हो गया, keyword is a word that conveys a special meaning to the compiler, जिसका कंपाइलर को जिसका मीनिंग पता होता है। उसके बाद है आप यहाँ पर स्पेस जो है वो भी अलाउ नहीं है एज अ वेरिएबल नेम। तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बनाना चाह रहा था जिसका नाम था सपोज कि डब्ल्यू एस, ठीक है, तो ये वैलिड है। लेकिन अगर मैं लिखता हूं डब्ल्यू एस स्पेस क्यूब, है ना, तो ये नहीं है, ये वेरिएबल नेम नहीं हो सकती क्योंकि इसके बीच में क्या है, स्पेस है। मैं एक वेरिएबल बनाता हूं नेम, ठीक है, ये एकदम सही है। मैं लिखता हूं यहां पर एफ नेम, फर्स्ट नेम, ये भी सही है। लेकिन अगर मैं यहां जाके लिखूंगा कि फर्स्ट, ठीक है, फिर स्पेस और फिर मैं जाके लिखता हूं नेम, तो दोस्तों यहां पर मैंने क्या डाल दिया, स्पेस, इसलिए इनवैलिड है। तो वैलिड इनवैलिड आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा कि कुछ चीजें जो है आपको ध्यान रखनी है। रिमेंबर a variable name can be any length. तो यहां पर ये लाइन क्यों लिखी है कि a variable name can be of any length. कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जैसे सी लैंग्वेज में आप मैक्सिमम 32 कैरेक्टर ही वेरिएबल का नाम रख सकते हैं। अब वेरिएबल का नाम की लेंथ का मतलब क्या हो गया, मैं एक वेरिएबल बना रहा हूं जिसका नाम है एक्स वाई जेड, या मैं जाके लिखता हूं सपोज की name equals to W S cube tech. तो यहां पर जो है ना ये तो हो गई वैल्यू, ये है वेरिएबल। ये वेरिएबल में कितने कैरेक्टर है, 1 2 3 4। तो कुछ प्रोग्रामिंग में जैसे सी में भी 32 कैरेक्टर तक ही इसके अंदर आप मैक्सिमम लेंथ लिख सकते हो। हालांकि 32 कम नहीं होते, बहुत ज्यादा होते हैं, बट फिर भी ये कह रहा है कि यहाँ आप चाहें जितनी लेंथ लिख दीजिए कैरेक्टर का नाम या आपकी जो वेरिएबल का नाम वो कितने भी कैरेक्टर हो सकता है।
इसके बाद है कि ये केस सेंसिटिव है। केस सेंसिटिव का मतलब हो गया कि एक वेरिएबल है जिसका नाम है एक्स और एक वेरिएबल है जिसका नाम है कैपिटल एक्स, तो ये दोनों वेरिएबल अपनी अलग अलग है, ठीक है। जैसे यहां पर लिखा है देखिए रोल नंबर और यहां लिखा है रोल नंबर, तो रोल नंबर रोल नंबर एक में आर स्मॉल है एक में कैपिटल है, दो अलग अलग variable are different variable, different variable name. फिर यहां पर जो है आपके पास कुछ वैलिड वेरिएबल्स है ना, वैलिड वेरिएबल्स के नाम है, जैसे एम्प्लॉय आईडी बिल्कुल सही है क्योंकि इसके बीच में स्पेस नहीं है। यहां देखिए एम्प्लॉय एड्रेस क्योंकि इसके बीच में अंडरस्कोर है। यहां देखिए मिन वैल्यू या मैक्स अंडरस्कोर वैल या एज 1980 या फिर ए फोर फाइव आर, तो ये सारे अपने पास वैलिड है, ठीक है। इसी टाइप से अपने पास कहीं कुछ इनवैलिड वेरिएबल्स भी हैं जो सारी गलत है। जैसे अपन देख सकते हैं बुक नेम, बुक नेम में अपने बीच में क्या कर दिया, यहाँ पर एक स्पेस लगा दिया, ठीक है, यहाँ एक स्पेस है, तो स्पेस इज नॉट अलाउड। फिर अपन देख सकते हैं 90 अंडरस्कोर प्राइस, तो अंडरस्कोर तो वैलिड है बट ये स्टार्ट कहां से हो रहा है, डिजिट से, तो क्या लिखा है variable name can not start with the digit. उसके बाद देखिए बुक डॉट प्राइस, तो डॉट तो अपन लगा ही नहीं सकते, इसकी जगह अपन लगा सकते थे अंडरस्कोर, ठीक है, डॉट इज नॉट अलाउड। उसके बाद वही वाली बात आ गई कि आपने यहाँ एट द रेट का सिंबल लगा दिया, तो कोई भी स्पेशल सिंबल आप यहाँ यूज नहीं कर सकते, एक ही कर सकते हैं अंडरस्कोर। तो ये क्या है, special character are not allowed. उसके बाद है अपन ने लिख दिया मिन, मिन मतलब ये क्या हो गया, मिन है, मैक्स है, ये अपने आप में फंक्शन होते हैं Python में। ये देखने के लिए एक पर्टिकुलर रेंज में सबसे छोटा नंबर कौन सा है, मिन नाम का एक फंक्शन अवेलेबल होता है। तो मिन जो है वो ऑलरेडी एक कीवर्ड है, बट अपन इसको या यूज कैसे कर रहे हैं, एज अ वेरिएबल तो नहीं कर सकते। Min is a keyword in Python, तो आप इसको यूज नहीं कर सकते हैं। तो इस टाइप से हम लोगों ने देखा है वेरिएबल क्या होती है, वेरिएबल बनाने के रूल्स क्या होते हैं, किस तरीके से अपन अपनी वैल्यूज को यहाँ स्टोर कर सकते हैं। ये कुछ बेसिक चीजें थी। आई होप दोस्तों आपको ये सब चीजें अच्छे से समझ में आई होगी। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में कुछ और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.